राधे राधे जी, आप सभी का बहुत स्वागत है मेरे channel vastu tip for home में। दोस्तों, पति पत्नी का रिश्ता बेहद खास होता है। हर रिश्ते की तरह इस रिश्ते में भी छोटी छोटी नोकझोंक होना एक आम बात है, लेकिन जब छोटी छोटी लड़ाइयाँ बड़ा रूप ले लेती हैं तो स्थिति बिगड़ जाती है, जिससे कई बार रिश्ता टूटने की कगार पर पहुंच जाता है। दोस्तों, अगर आप भी पति पत्नी के झगड़े से परेशान हैं तो आपको इन उपायों को अवश्य करना चाहिए। इन उपायों को करने से आपके जीवन में मधुरता अवश्य आएगी, आपका दाम्पत्य जीवन अवश्य ही मधुर होगा। दोस्तों, हम कुछ उपाय बता रहे हैं, आप चाहे तो सारे कर सकते हैं, नहीं तो एक या दो करके भी आपको उतना ही लाभ अवश्य ही मिलेगा। दोस्तों, अगर देखिए घर में रोजाना पति पत्नी का झगड़ा होता है या किसी भी पारिवारिक झगड़ा होता है तो आप इस उपाय को अवश्य ही करें कि घर में पोछा लगाने वाले पानी में आप थोड़ा सा नमक डाल के पोछा अवश्य ही लगाएं। इससे जो नकारात्मक शक्ति होती है वो कम होती जाती है, जिससे कि रिश्तों में मधुरता आती है। तो ये चीज़ ज़रूर करें, क्योंकि इससे देखिए नेगेटिव एनर्जी जो होती है वो ख़त्म होती है और पॉजिटिव एनर्जी का घर में वास होता है। तो आप इस उपाय को अवश्य ही करें। दूसरा उपाय ये दोस्तों, अगर देखिए पति पत्नी के बीच किसी ना किसी बात पर रोजाना लड़ाई होती है तो उसे रोकने के लिए सिंदूर की डब्बी में एक गोमती चक्र रखें। इससे रिश्ते में मिठास आ जाएगी, झगड़ों में कमी अवश्य ही आएगी। जो भी स्त्री अपना सिंदूर लगाती है तो उसमें एक गोमती चक्र रख ले तो इससे उसके दाम्पत्य जीवन में मधुरता अवश्य ही आएगी। तीसरा ये दोस्तों कि पति पत्नी के झगड़े को दूर करना चाहते हैं तो कोई भी दोनों में से ये उपाय कर सकता है। आप नियमित रूप से सूर्य भगवान को अर्घ दें और अर्घ देने वाले लोटे में यानी तांबे के लोटे में थोड़ा सा गुड़ और लाल रोली डालकर अवश्य ही सूर्य देवता को अर्घ देना चाहिए। और भगवान सूर्य को अर्घ देने के बाद अपनी ही जगह पर एक या चार परिक्रमा अवश्य लगानी चाहिए। अगर इस तरह आप रोज सूर्य देवता को अर्घ देते हैं तो इससे भी दाम्पत्य जीवन में मधुरता आती है। चौथा उपाय यह है दोस्तों कि पति पत्नी के देखिए झगड़ों को दूर करने के लिए आपसी समझदारी और सामंजस्य होना बेहद ज़रूरी है, जिससे एक दूसरे की छोटी छोटी गलतियों को नज़रअंदाज करके या पार्टनर को देखिए माफ़ करके झगड़े की स्थिति से बचा जा सकता है। और साथ ही फिर भी देखिए अगर आपको झगड़े ख़त्म नहीं होते तो आप शुक्रवार के दिन कोई भी कर सकता है, पति पत्नी दोनों में से ढाई पत्ते तुलसी के लेकर अपने घर के मंदिर के साथ बैठकर आपको 21 बार अपने पति का या पत्नी का नाम लेकर उसमें 21 बार ही फूंक मारना है और उसके बाद उन पत्तों को आप चाय में या कैसे भी अपने पार्टनर को खिला सकते हैं। इससे भी देखना आपके दाम्पत्य जीवन में मधुरता अवश्य ही आएगी, आपस में प्रेम अवश्य ही बढ़ेगा।
पांचवा उपाय यह है दोस्तों कि देखिए पति पत्नी के झगड़े को दूर करने के लिए, दोनों के बीच में प्रेम बढ़ाने के लिए भगवान शिव और माता पार्वती की पूजा करना बहुत ही अच्छा माना जाता है। शिव मंदिर में नियमित रूप से अगर सिंदूर अर्पित करके कलावे से भगवान शिव और माता पार्वती को एक साथ बांधने से लाभ होता है और रिश्ते में मधुरता आती है। इस उपाय को लगभग कम से कम आपको 40 दिन तो अवश्य ही करना चाहिए। दोस्तों, इन छोटे छोटे उपायों से आप अपने जीवन में मधुरता ला सकते हैं। पति पत्नी के बीच प्रेम अवश्य ही बढ़ेगा। दोस्तों, अगर आपको हमारी जानकारी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक अवश्य ही करें। आप सभी को राधे राधे।